जम्मु कश्मीर से आर्टिकल 370 को खत्म करने के खिलाफ दाखिल पेटिशन्स पर सुप्रीम कोर्ट में गुरुवार को तेरवे दिन की सुनवाई हो रही है। केंद्र सरकार की ओर से सालिसीटर जर्नल तुशार महता ने सुप्रीम कोर्ट को बताया हम केंद्र शाषित प्रदेश में कभी भी चुनाओ कराने के लिए त्यार हैं लेकिन पहले पंचाद चुनाओ करवाय जाएंगे। 29 अगस्त को हुई 12 दिन की सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार से पूचा था कि जम्मु कश्मीर को कितने समय में दोबारा राज्य का दर्जा मिल पाएगा। इस पर सालिशिटर जर्णल महता ने कहा हम इसके लिए कोई निश्ची टाइम लिमिट नहीं बता सकते चुनाओं की तारिखों को लेकर इलेक्शन कमिशन जल्द फैसला लेगा। पिछली सुनवाई में केंदर की तरफ से सालिशिटर जर्णल तुशार महता ने सुप्रीम कोट को बताया था कि वे गुरुवार को इस बारे में पॉजिटिव स्टेट्मेंट देंगे। कोट ने के दे से सवाल किया कि जमुकश्मीर को यूनिन टेरिटरी बनाने का कदम कितना टैंप्रेरी है और उसे वापस राज्ये का दर्जा देने के लिए क्या टाइम लिमिट सोच रखी है इसकी जानकारी दे यह भी बताये कि महां चुनाओं कब कराए जाएंगे इसके जबाब में आज सॉलिशीटर जर्णल तुशार महता ने कहा कि जल्द ही जमुकश्मीर में चुनाओं कराए जाएंगे लेकिन इससे पहले पंचाय चुनाओं कराए जाएंगे